दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा प्लान लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आप एक बार 50,000 रुपये का निवेश करते हैं तो यहाँ से आप अपने लिए 42,92,494 रुपये का फंड बना सकते हैं। अगर आप कोई निवेश प्लान करना चाहते हैं और कोई ऐसा प्लान ढूंढ रहे हैं जहां पर आप निवेश करके एक अच्छा रिटर्न बना सकें, यानी अपने किसी गोल को पूरा कर सकें, तो दोस्तों उसके लिए ये SCHEME आपके काफ़ी काम आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके अपने लिए एक अच्छा फंड बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आपको 40 या 42 लाख रुपए का फंड चाहिए और आप बैंक FD में पैसे निवेश करते हैं तो इसके लिए आपको वहां पर कम से कम 12 से लेकर 15 लाख रुपए का निवेश करना होगा, तब आप यहां पर 42 लाख रुपए का फंड बना सकते हैं इसी टाइम पीरियड के अंदर। लेकिन अगर आप कम पैसे निवेश करना चाहते हैं और एक अच्छा फंड भी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए ये प्लान आपके काफ़ी काम आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके ही अपने लिए एक अच्छा फंड तैयार कर लेते हैं। और सबसे अच्छी बात, अगर आप बैंक FD में पैसे निवेश करते हैं तो वहाँ पर आप इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई को बीट नहीं कर पाते हैं, जबकि इस प्लान के अंदर आपको कंपाउंड रिटर्न मिलता है और यहाँ पर आप महंगाई को भी आसानी से बीट कर सकते हैं और अपने लिए यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न हासिल कर सकते हैं। और दोस्तों आज हम आपके लिए जो SCHEME लेकर आए हैं उसकी अगर हम सिर्फ रिटर्न की बात करें ऑल टाइम की, तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिला है 16.28% का एनुअली लगातार 20 साल से, जबकि हम पिछले 5 साल की बात करें तो इस SCHEME ने 11.42% का रिटर्न दिया है। लेकिन यहाँ पर अगर आपको सिर्फ 16% रिटर्न मिलता है आने वाले टाइम में और इस प्लान के अंदर आप 50,000 रुपये निवेश करते हैं, यहाँ पर दोस्तों अगर आप इस पैसे को यानी 50,000 रुपये को निवेश करके रखते हैं सिर्फ 7 साल के लिए, तो यहाँ पर आपके 50,000 रुपये पर आपको 91,311 रुपये का तो रिटर्न मिल जाएगा। यानी टोटल 7 साल के बाद आपके पास आपके 50,000 रुपये मिलाकर 1,41,311 रुपये होंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा और इस पैसे को निवेश करके रखते हैं यानी 14 साल के लिए, तो इस 50,000 रुपये पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो 3,49,376 रुपये का होगा और यहाँ पर आपके 50,000 रुपये 14 साल में बढ़कर हो जाएंगे 3,99,376 रुपये। लेकिन दोस्तों यहाँ से आपको कंपाउंड रिटर्न का फ़ायदा काफ़ी अच्छे से देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि अगर हम बात करते हैं 21 साल के टाइम पीरियड की, जो कि थोड़ा सा लंबा वक्त ज़रूर होता है, लेकिन इस 50,000 रुपये पर आपको रिटर्न मिल जाएगा 10,78,724 रुपये का और यहाँ पर आपके 50,000 रुपये 21 साल में बढ़कर हो जाएंगे 11,28,724 रुपये। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप इस पैसे को 27 साल के लिए निवेश करते हैं तो इस टाइम पीरियड में आपके 50,000 रुपये बढ़कर 27,50,019 रुपये हो जाएंगे। इसमें तकरीबन आपको जो रिटर्न मिलेगा वो 27 लाख रुपए का होगा। लेकिन दोस्तों 3 साल और अगर आप 30 साल तक इस प्लान में इस 50,000 रुपये को निवेश करके छोड़ देते हैं तो यहाँ से आप 42,92,494 रुपये का फंड बना सकते हैं, यानी कि इसमें रिटर्न आपको मिल जाएगा 42,42,494 रुपये। दोस्तों जिस स्कीम की हम बात कर रहे हैं वो एक म्यूचुअल फंड प्लान है और नाम है Bandhan Sterling value fund direct plan growth. दोस्तों बंधन स्टर्लिंग वैल्यू फंड पहले ही हुआ करता था IDFC sterling value fund, लेकिन दोस्तों कंपनी बदल चुकी है और बंधन बैंक ने IDFC को एक्वायर कर लिया है, इसलिए अब इस स्कीम का नाम बदल चुका है और अब ये हो चुकी है बंधन स्टर्लिंग वैल्यू फंड। यहाँ पर आपको जो निवेश करना है वो lumpsum, और दोस्तों इस फंड का जो भी पैसा है जो आप निवेश करते हैं वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपका पैसा किन स्टॉकों में निवेश किया गया है तो यहाँ पर टोटल जो स्टॉक है वो है 57 जिनके अंदर पैसा निवेश किया गया है। और अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें ICICI bank, Axis bank, Jindal steel and power limited, ITC, CG power industry solution, VR logistic, इस तरह के स्टॉकों में पैसा निवेश किया गया है। यहाँ पर दोस्तों अगर फंड साइज की बात करें तो लोगों ने इस स्कीम के अंदर 5,220 करोड़ रुपए का निवेश किया हुआ है। फंड की रेटिंग 3 है और NAV net asset value की बात की जाए तो 104 रुपीज़ इसका NAV का प्राइस है, यानी कि lumpsum आप जब पैसे निवेश करेंगे और उस दिन जो भी NAV का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। दोस्तों जो पैसा आप निवेश करते हैं Mutual Funds के थ्रू वो स्टॉक मार्केट के अंदर किसी भी एक पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर निवेश नहीं किया जाता है, बल्कि अलग अलग सेक्टर के अंदर वो पैसा डिवर्सिफाई किया जाता है। यहाँ पर भी सबसे ज़्यादा पैसा फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है। इसके अलावा कंज्यूमर स्टेबल, अदर सेक्टर के स्टॉक्स, ऑटोमोबाइल्स, एनर्जी, यानी अलग अलग सेक्टरों में अलग अलग परसेंटेज के हिसाब से पैसा निवेश किया गया है। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर इस फंड के खर्चे यानी एक्सपेंस रेशियो की, तो यह है 0.83% का। अगर हम एग्जिट लोड की बात करें तो यहाँ पर अगर आप एक साल से पहले अपने 10% पैसे निकालते हैं जो आपने निवेश किया है तो यहाँ पर आपको 1% एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। टैक्स Mutual Funds में अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो 10% का होता है, 1 लाख रुपए प्रॉफिट हो जाता है तब, लेकिन अगर आप एक साल से पहले निकालते हैं तो 15% का टैक्स देना होता है। फंड को मैनेज करें मनीष 2023 से और डेनल 2016 से। अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों IDFC mutual fund house यानी बंधन म्यूचुअल फंड हाउस की, तो रैंक इंडिया में 9 नंबर पर है और इस म्यूचुअल फंड हाउस के साथ लोगों ने 1,22,101 करोड़ रुपए का निवेश किया हुआ है और फंड हाउस स्टार्ट हुआ था 1999 को। तो दोस्तों यहाँ पर इस फंड के अंदर अगर आप सिर्फ 50,000 रुपये आज निवेश करते हैं तो उससे आप 40-42 लाख रुपए तक का फंड भी बना सकते हैं। लेकिन अगर हम रिस्क की बात करें तो Mutual Funds scheme के अंदर रिस्क ज़रूर होता है, क्योंकि आप जो भी पैसा निवेश करते हैं वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। इसलिए यहाँ पर अगर आपका व्यू लॉन्ग टाइम का है तो यहाँ से आप एक अच्छा फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर हम शॉर्ट टाइम की बात करें तो Mutual Funds या स्टॉक मार्केट के अंदर क्रैश आता रहता है तो यहाँ पर आपको लॉस भी हो सकता है। इसलिए आप जब भी निवेश करते हैं Mutual Funds scheme के अंदर तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।